ज़रूरी नहीं कि आपको हमेशा बुरे कर्मों की वजह से ही दर्द मिले, कभी-कभी आपको हद से ज़्यादा अच्छे बने रहने की भी कीमत चुकानी पड़ती है। नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे तीन अक्टूबर के करंट अफेयर पे। और देखिए आज के वीडियो में टोटल हम बारह करंट अफेयर पे डिस्कस करेंगे और साथ ही इनके स्पेशल फैक्ट को हम पूरे डिटेल में जानेंगे। और देखिए इस वीडियो के लास्ट में आपसे पांच क्वेश्चन भी पूछेंगे, तो आपको इन पांचों प्रश्नों के जवाब देने हैं। तो शुरू से लास्ट तक वीडियो को ध्यान से और देखिए इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप इसकी PDF फाइल भी डाउनलोड कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको आज करंट अफेयर के PDF लिंक मिल जाएगी। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। और देखिए वीडियो को लाइक करके इसको सभी Teligram Group में शेयर भी कर दीजिएगा ताकि और भी छात्र इस वीडियो को देख के इससे लाभ सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज करंट अफेयर्स को। लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं कल के करंट अफेयर्स में पूछे गए सभी क्वेश्चन के क्षेत्रों की। देखिए कल क्वेश्चन का पहला प्रश्न था कि अंडर 18 सैफ फुटबॉल चैंपियनशिप 2019 का खिताब किस देश ने जीता है? तो देखिए इस खिताब को जीता है भारत ने। और देखिए दूसरा था कि हाल ही में किस व्यक्ति को वर्ष 2017-18 के लिए सर्वश्रेष्ठ पर्यटक गाइड की श्रेणी के लिए जो है राष्ट्रीय पर्यटन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो देखिए ये व्यक्ति आपके हैं तपन कुमार मिश्रा जी। और तीसरा प्रश्न है कि हाल ही में किस अमेरिकी फर्राटा धावक ने वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में 9.76 सेकंड में 100 मीटर रेस पूरी करके स्वर्ण पदक हासिल किया? तो देखिए ये अमेरिकी फर्राटा धावक आपके हैं क्रिस्टियन कोलमैन। और चौथा था कि यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग के द्वारा जारी ताज़ा रैंकिंग में कौन छियासी किलोग्राम वर्ग में विश्व के नंबर एक पहलवान बन गए हैं? तो देखिए ये पहलवान आपके हैं दीपक पुनिया जी। और पांचवा था कि हाल ही में किस देश के पूर्व राष्ट्रपति जाक शिराक का छियासी वर्ष की आयु में निधन हो गया? तो देखिए जो आपके जाक शिराक हैं ये फ्रांस के राष्ट्रपति थे, ठीक है। और आज के करंट अफेयर का पहला प्रश्न है कि हाल ही में किसे हैदराबाद क्रिकेट एसोसिएशन का अध्यक्ष चुना गया है? तो देखिए ये व्यक्ति आपके हैं मोहम्मद अजहरुद्दीन, जो कि भारत के क्रिकेट के जो है पूर्व कप्तान रह चुके हैं। तो मोहम्मद अजहरुद्दीन को अभी हाल ही में हैदराबाद क्रिकेट एसोसिएशन का अध्यक्ष चुना गया है, इसको आप याद रखेंगे। देखिए जो आपका हैदराबाद क्रिकेट एसोसिएशन है ये जो है क्रिकेट की गवर्निंग बॉडी है जो आपका तेलंगाना राज्य है वहाँ पर, ठीक है। और हैदराबाद क्रिकेट एसोसिएशन की स्थापना 1934 में की गई थी और इनका जो ऑफिशियल प्लेग्राउंड है इसका नाम है Rajiv Gandhi international cricket stadium. दूसरा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन यानी कि इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन तक पहुंचने वाले यूनाइटेड अरब अमीरात के पहले अंतरिक्ष यात्री बन गए हैं? तो देखिए इनका नाम है हाजा अल मंसूरी और इनका नाम आपको हर हालत में याद रखना है क्योंकि ये जो है यूनाइटेड अरब अमीरात यानी कि संयुक्त अरब अमीरात के पहले ऐसे अंतरिक्ष यात्री हैं जो कि अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन तक जो है पहुंचे हैं, ठीक है। तो फर्स्ट इवेंट, फर्स्ट अपॉइंटमेंट और कोई भी घटना अगर पहली बार होती है तो एग्जाम में निश्चित रूप से पूछी जाती है। और इस न्यूज़ को थोड़ा सा डिटेल में जान लेते हैं।
और देखिए जो आपके हाजा अल मंसूरी है, इनके बारे में खास बात यह है कि ये जो है यूनाइटेड अरब अमीरात की वायु सेना में जो है पहले फाइटर पायलट हुआ करते थे, लेकिन अब ये अंतरिक्ष यात्री भी बन गए हैं। और जो आपके हाजा अल मंसूरी हैं, इनको अभी हाल ही में रूसी अंतरिक्ष यान सोयूज एम एस फिफ्टीन से जो है अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन जो है भेजा गया था, इसको आप याद रखेंगे। और इनके साथ में दो लोगों को और अंतरिक्ष स्टेशन भेजा गया है। देखिए एक का नाम है जेसिका मीर, ये जो है अमेरिकी अंतरिक्ष यात्री हैं, और दूसरे का नाम है रूसी कॉस्मोनॉट ओलेग स्क्रीपोचका, ठीक है। तो रूस के जो कॉस्मोनॉट हैं ओलेग स्क्रीपोचका को हाजा अल मंसूरी के साथ जो है अंतर्राष्ट्रीय स्पेस स्टेशन जो है भेजा गया था। किससे भेजा गया था, ये चीज़ आपको याद रखना है। देखिए इनको जो है रूसी अंतरिक्ष यान सोयूज एम एस फिफ्टीन से जो है अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन इन तीनों को भेजा गया था अभी हाल ही में। तो ये न्यूज़ डिटेल में याद रखना है, लेकिन सबसे मुख्य बात आपको याद रखना है कि जो आपके हाजा अल मंसूरी हैं ये यूनाइटेड अरब अमीरात के पहले ऐसे अंतरिक्ष यात्री हैं, ठीक है, जिनको अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन अभी हाल ही में भेजा गया है, ठीक है। और देखिए थोड़ा सा हम बात करेंगे यूनाइटेड अरब अरब अमीरात की। देखिए जो आपका यूनाइटेड अरब अमीरात, इसको हिंदी में हम कहते हैं संयुक्त अरब अमीरात, और इसकी कैपिटल है अबू धाबी, और यहाँ की करेंसी है यूनाइटेड अरब इमिरेट्स दिरहम, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है। और तीसरा प्रश्न है कि हाल ही में किस पूर्व भारतीय क्रिकेटर का निधन हो गया? तो देखिए भारत के ये पूर्व क्रिकेटर आपके हैं माधव आप्टे। माधव आप्टे का भी हाल ही में निधन हो गया है और ये जो है भारत के पूर्व क्रिकेटर रह चुके हैं, ठीक है। और इनके बारे में आपको बता दूं कि इनके भी हाल ही में मृत्यु जो है ये छियासी वर्ष की आयु में हुई है। और जबकि माधव आप्टे जी हैं, ठीक है, ये किसी टेस्ट क्रिकेट श्रृंखला में 400 से अधिक रन बनाने वाले पहले भारतीय सलामी बल्लेबाज हैं, ठीक है। तो इनके नाम से ये रिकॉर्ड बना हुआ है कि जो आपके माधव आप्टे जी हैं ये किसी टेस्ट श्रृंखला में 400 से अधिक रन बनाने वाले पहले भारतीय सलामी बल्लेबाज। और जो आपके माधव आप्टे जी हैं इन्होंने अपने करियर में सात टेस्ट मैच खेले और 542 रन बनाए, जिसमें केवल एक शतक शामिल है। और इसके अलावा प्रथम श्रेणी क्रिकेट में जो आपके माधव आप्टे जी हैं इन्होंने सड़सठ मैचों में तीन हज़ार तीन सौ छत्तीस रन बनाए हैं। तो ये पूरी डिटेल आपको याद रखना है किसके बारे में, माधव आप्टे के बारे में। लेकिन जो सबसे खास बात याद रखना है कि इनका भी हाल ही में निधन हो गया है। और माधव आप्टे जो है ये किसी टेस्ट श्रृंखला में 400 से अधिक रन बनाने वाले पहले भारतीय सलामी बल्लेबाज थे। और देखिए चौथा प्रश्न है कि हाल ही में चुनाव आयोग ने महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के लिए किसे विशेष व्यय व्यय पर्यवेक्षक नियुक्त किया है? तो देखिए अभी हाल ही में जो है जो आपका निर्वाचन आयोग है, ठीक है, तो इसने जो है महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के लिए मधु महाजन को और बी मुरली कुमार को जो है महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के लिए जो है विशेष व्यय पर्यवेक्षक नियुक्त किया है। ये दोनों जो है खर्चों का जो है देखरेख करेंगे कि कौन सा प्रत्याशी कितना खर्चा कर रहा है, ठीक है। तो जितनी भी मतलब अमाउंट सुनिश्चित की गई हुई निर्वाचन आयोग के द्वारा कि एक प्रत्याशी इतना खर्च कर सकता है, ठीक है, उससे ज़्यादा अगर करता है तो ये दोनों उस पर निगरानी रखेंगे और उस पर जो है दंडात्मक कार्रवाई करेंगे। और देखिए थोड़ा सा हम चुनाव के बारे में बात कर लेते हैं, किन किन राज्यों में चुनाव है और कब कब जो है इनका वोटिंग होगा और कब इसका रिजल्ट आएगा, ठीक है। देखिए जो आपका हरियाणा राज्य, ठीक है, तो हरियाणा में और महाराष्ट्र में इन दो राज्यों में जो है 21 अक्टूबर को जो है मतदान कराए जाएंगे, ठीक है, चुनाव होंगे यहाँ पे। और फिर 24 अक्टूबर को जो है मतगणना कराई जाएगी। तो 24 अक्टूबर को पता चल जाएगा कि महाराष्ट्र में और जो आपका हरियाणा राज्य, ठीक है, यहाँ पर किसके किसकी सरकार बनेगी फिर से। और पांचवा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी ब्रिटेन की 178 साल पुरानी प्रसिद्ध ट्रेवल कंपनी दिवालिया हो गई है? तो देखिए ये 178 साल पुरानी जो प्रसिद्ध ट्रेवल कंपनी इसका नाम है थॉमस कुक। थॉमस कुक जो है ये दिवालिया हो गई है। और और देखिए एक ब्रिटेन की पत्रिका, इसका नाम है द गार्जियन, इसमें लिखा गया है कि जो आपकी थॉमस कुक कंपनी इसके दिवालिया होने की वजह से इसके लाखों ग्राहक जो है पूरी दुनिया में फंस गए हैं, उनके पैसे वगैरह फंस गए, ठीक है, थॉमस कुक में। तो ये डिटेल याद रखना, लेकिन सबसे पहले क्या रखना है कि जो आपकी थॉमस कुक है ये आपकी जो है एक ब्रिटिश कंपनी है और ये जो है आपकी 178 साल पुरानी ब्रिटिश कंपनी थी जो कि अभी हाल ही में दिवालिया हो गई है और ये जो है एक ट्रेवल कंपनी थी, ठीक है, ये चीज़ आप याद रखेंगे। और छठा प्रश्न है कि फॉर्च्यून इंडिया की 2019 की शीर्ष 50 सबसे शक्तिशाली महिलाओं की सूची में पहले स्थान पर कौन है? तो देखिए पहले स्थान पर आपकी जिया मोदी हैं। आपको फिर से बता दे रहा हूँ एक लाइन में दिमाग में फीड कर लीजिए क्योंकि एग्जाम के लिए सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये आज का। देखिए फॉर्च्यून इंडिया की 2019 की शीर्ष 50 सबसे शक्तिशाली महिलाओं की सूची में पहले स्थान पर आपकी जिया मोदी हैं। और जिया मोदी कौन है? ये जो है ए जेड बी की सह संस्थापक है, ठीक है। और देखिए इस सूची में दूसरे स्थान पर आपकी किरण मजूमदार शाह हैं जो कि अध्यक्ष और मैनेजिंग डायरेक्टर हैं बायोकॉन की। और तीसरे स्थान पर सुनीता रेड्डी हैं जो कि प्रबंध निदेशक हैं अपोलो हॉस्पिटल्स एंटरप्राइजेस की, ठीक है। और देखिए इस सूची की खास बात यह है, देखिए इस सूची में सबसे कम उम्र की महिला आपकी हैं अनुष्का शर्मा जो कि भारतीय अभिनेत्री हैं। और ये जो है इस सूची में उनतालीसवें पायदान पर है, ठीक है। और ये एकमात्र ऐसी बॉलीवुड अभिनेत्री हैं जिनको जो है फॉर्च्यून इंडिया की 2019 की शीर्ष 50 सबसे शक्तिशाली महिलाओं की सूची में शामिल किया गया है। तो इसीलिए अनुष्का शर्मा का भी नाम जो है इंपॉर्टेंट बन जाता है। ये जो है उनतालीसवें पायदान पर है, यानी कि उनतालीसवें उनतालीसवें रैंक पे है फॉर्च्यून इंडिया की 2019 की शीर्ष 50 सबसे शक्तिशाली महिलाओं की सूची में, इसको भी आप याद रखिएगा। तो पहले स्थान पर जिया मोदी हैं और अनुष्का शर्मा उनतालीसवें पायदान पर हैं और दूसरे पे किरण मजूमदार शाह हैं, तीसरे पर सुनीता रेड्डी हैं। सातवां प्रश्न है कि हाल ही में किस ग्रैमी पुरस्कार विजेता सिंगर का निधन हो गया? तो देखिए अभी हाल ही में जो है जेसी नॉर्मन का निधन हो गया है जो कि ग्रैमी पुरस्कार से इनको सम्मानित किया गया था। देखिए ग्रैमी पुरस्कार से सम्मानित जेसी नॉर्मन जो है इनकी सेप्टिक शॉक और मल्टीपल आर्गन फेलियर की वजह से जो है न्यूयॉर्क के एक अस्पताल में जो है इनकी अभी हाल ही में मौत हो गई है। तो ये चीज़ आपको याद रखना है कि जेसी नॉर्मन जो है ये एक अमेरिकी सिंगर थी और अभी हाल ही में जो है इनका निधन हो गया है और इनको जो है ग्रेमी पुरस्कार से जो है सम्मानित किया गया था। और आठवां प्रश्न है कि हाल ही में किसने बेल्जियम में तोरनोई सैटेलाइट तलवारबाजी प्रतियोगिता में महिला साबरे व्यक्तिगत वर्ग का रजत पदक यानी कि सिल्वर मेडल जीता है? तो देखिए ये सिल्वर मेडल जीता है भारत की भवानी देवी ने। आपको फिर से बता दूं कि जो भारत की भवानी देवी जी हैं, इन्होंने अभी हाल ही में बेल्जियम में आयोजित तोरनोई सैटेलाइट तलवारबाजी प्रतियोगिता में महिला साबरे व्यक्तिगत वर्ग का जो है रजत पदक यानी कि सिल्वर मेडल जीता। देखिए जो आपकी भवानी देवी हैं ये अजरबैजान के अन्ना बास्ता से पंद्रह दस से हार गई थी, इसलिए जो इनको केवल रजत पदक मिला, नहीं तो ये जो है स्वर्ण पदक भी जीत सकती थी। तो ये डिटेल्स याद रखना है। और नौवां प्रश्न है कि हाल ही में प्रसिद्ध गायक जोस जोस का निधन हो गया, वह किस देश के निवासी थे? तो देखिए जो आपके जोस जोस हैं ये जो है मैक्सिको के निवासी थे और अभी हाल ही में इनका निधन हो गया है। देखिए आपको बता दूं कि जो आपके जोस जोस हैं, ठीक है, तो ये जो है प्रिंस ऑफ सांग यानी कि गानों के राजकुमार या फिर एल प्रिंसिपे डी ला कैंसियन के नाम से भी जो है मशहूर थे। तो ये डिटेल्स याद रखना है किसके बारे में, मैक्सिकन गायक जोस जोस के बारे में, ठीक है। देखिए कभी कभी एग्जाम में सीधे सीधे पूछ लेता है कि फला आदमी मर गया यानी कि फला व्यक्ति का निधन हो गया, ये किस देश से बिलोंग करता था या फिर किस प्रोफेशन से रिलेटेड था, ठीक है। तो जोस जोस जो है आपके मैक्सिको से बिलोंग करते थे यानी कि मैक्सिको के निवासी थे और ये एक फेमस सिंगर यानी कि गायक थे, ठीक है। और दसवां प्रश्न है कि हाल ही में किसे भारतीय रिजर्व BANK ने पंजाब और महाराष्ट्र कोऑपरेटिव BANK लिमिटेड का प्रशासक नियुक्त किया है? तो देखिए जो आपका भारतीय रिजर्व BANK यानी कि रिजर्व BANK ऑफ इंडिया, इसने हाल ही में पंजाब और महाराष्ट्र कोऑपरेटिव BANK लिमिटेड का प्रशासक नियुक्त किया है जय भगवान भोरिया को। देखिए जो आपका ये BANK है काफ़ी चर्चा में बना हुआ है, जो आपका पंजाब और महाराष्ट्र कोऑपरेटिव BANK है, तो इसमें जो है काफ़ी फ्रॉड वगैरह सामने आए हैं। कई सारे लोगों को जो है समझ लीजिए जो आपका चूरन की तरह से बिल्कुल जो है वहाँ पे लोन वगैरह दिए गए, तो कई सारी धोखाधड़ी इसमें सामने आई, कई सारे जो है मामले यहाँ पे छिपाए गए। तो इन डाटा को आरबीआई से जो है छिपाया गया था, इसलिए जो है आरबीआई ने इसमें बैन भी लगाया था कि अब इसमें जितने भी जमा करता है वो जो है एक हज़ार रुपये से अधिक की धनराशि नहीं निकाल सकेंगे। लेकिन बाद में जो इसके कस्टमर्स थे, ठीक है, उनको समस्या होने लगी और अभी हाल ही में इसको देखते हुए रिजर्व BANK ऑफ इंडिया ने जो है जो आपका पीएमसी यानी कि पंजाब और महाराष्ट्र कोऑपरेटिव BANK लिमिटेड, ठीक है, तो इसके जमाकर्ताओं के लिए निकासी की जो राशि है इसको एक हज़ार रुपये से बढ़ाकर जो है अब दस हज़ार रुपये कर दिया है। तो ये डिटेल्स आप याद रखेंगे। और ग्यारहवां प्रश्न है कि हाल ही में किस भारतीय टेनिस खिलाड़ी ने अर्जेंटीना के ब्यूनस आयर्स में आयोजित एटीपी चैलेंजर टूर्नामेंट में पुरुष एकल खिताब जीता? तो देखिए इनका नाम है सुमित नागल। सुमित नागल ने भी हाल ही में अर्जेंटीना के ब्यूनस आयर्स में आयोजित एटीपी चैलेंजर टूर्नामेंट में जो है पुरुष एकल खिताब जीत लिया है। और इस न्यूज़ को थोड़ा सा हम डिटेल में जान लेते हैं।
देखिए जो आपके सुमित नागल हैं तो इन्होंने अर्जेंटीना के फेकुंडो बैगनीज को छः चार छः दो से हराकर जो है ये खिताब जीता है। और इनके बारे में एक खास बात और है, देखिए जो आपके सुमित नागल हैं इन्होंने 2017 में बेंगलुरु चैलेंजर इवेंट में जो है जीत दर्ज की थी, तो उसके बाद से ये तब तक तब से जो है ये खाली चल रहे थे। और अभी हाल ही में इन्होंने जो है अपना करियर का जो दूसरा खिताब है, ठीक है, तो अपने करियर का जो दूसरा खिताब है ये जीता है। और ये खिताब कौन सा है, एटीपी चैलेंजर टूर्नामेंट का, ठीक है। तो ये डिटेल्स याद रखना है कि अभी हाल ही में इन्होंने जो है अपने करियर का दूसरा खिताब जीता है। और देखिए आपको बता दूं कि जो आपके ये सुमित नागल हैं ये इसी के साथ इनकी जो है जो करियर की सर्वश्रेष्ठ रैंकिंग है 135, ठीक है, तो 135वें रैंक पर ये पहुंच गए हैं 26 स्थानों की छलांग लगाकर। और बारहवां प्रश्न है कि हाल ही में किस फुटबॉल क्लब पर बनी डॉक्यूमेंट्री फिल्म को प्रतिष्ठित ब्रिटिश अकादमी फिल्म और टेलीविज़न आर्ट्स यानी कि बाफ्टा पुरस्कार के लिए नामांकित किया गया है। तो देखिए बाफ्टा पुरस्कार के लिए नामांकित किया गया है श्रीनगर के फुटबॉल क्लब पर आधारित एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म पर। और इसके बारे में थोड़ा सा हम डिटेल में जान लेते हैं। देखिए जो आपका श्रीनगर का फुटबॉल क्लब है, ठीक है, तो इसकी इस पर जो बनी डॉक्यूमेंट्री फिल्म है जिसका नाम है रियल कश्मीर एफसी यानी कि रियल कश्मीर फुटबॉल क्लब। तो रियल कश्मीर फुटबॉल क्लब को जो है प्रतिष्ठित बाफ्टा पुरस्कार के लिए जो है नामांकित किया गया है। और देखिए इस डॉक्यूमेंट्री को दो श्रेणियों में नामांकित किया गया है। पहली श्रेणी है, देखिए इसके जो निर्देशक हैं ग्रेग क्लार्क, ठीक है, तो ग्रेग क्लार्क जो है डायरेक्टर फैक्चुअल श्रेणी में जो है नामित किया गया है बाफ्टा पुरस्कार के लिए। और जबकि ये फिल्म है सिंगल डॉक्यूमेंट्री श्रेणी में जो है इसको नामित किया गया है बाफ्टा पुरस्कार के लिए। तो इस फिल्म के बारे में रखिएगा, इसका नाम क्या है, रियल कश्मीर एफसी यानी कि रियल कश्मीर फुटबॉल क्लब, जो कि श्रीनगर के फुटबॉल क्लब पर आधारित है। और अभी हाल ही में जो है इसको बाफ्टा पुरस्कार के लिए जो है नामित किया गया है। देखिए बाफ्टा का पूरा नाम एग्जाम में पूछा जाता है, तो बाफ्टा का पूरा नाम क्या है, ब्रिटिश अकादमी फिल्म और टेलीविजन आर्ट्स, ठीक है। तो ये थे आपके आज के सभी महत्वपूर्ण करंट अफेयर। बात कर लेते हैं आज के सभी क्वेश्चन अपडेट। देखिए आज के क्वेश्चन अपडेट का पहला प्रश्न है कि गांधी फिल्म महोत्सव का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा, इसका आंसर बताइए कमेंट बॉक्स में। और दूसरा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन ऑस्ट्रेलिया के विक्टोरिया में कार्यालय खोलने वाला पहला भारतीय BANK बन गया है, इस BANK का नाम बताइए और कल का वीडियो देख के इसको रिवाइज कर लीजिएगा। और तीसरा प्रश्न है कि नीति आयोग के द्वारा जारी स्कूल शिक्षा गुणवत्ता सूचकांक में कौन सा राज्य पहले स्थान पर है, इसका आंसर बताइए। और चौथा प्रश्न है कि हाल ही में किस व्यक्ति को प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो का प्रधान महानिदेशक नियुक्त किया गया है, इसका आंसर बताइए। और पांचवा प्रश्न है कि हाल ही में यूनेस्को ने द्विभाषी टीवी कार्यक्रम महात्मा लाइव्स या बापू जिंदा है के प्रसारण के लिए किसके साथ साझेदारी की है, इसका आंसर बताइए तुरंत कमेंट बॉक्स में।
देखिए, आप कल के वीडियो को देख के जरूर रिवाइज कर लीजिएगा, क्योंकि कल के जितने भी प्रश्न थे वो बहुत इंपॉर्टेंट थे। और देखिए, कल मैंने Monthly CURRENT AFFAIRS का भी वीडियो अपलोड किया था, ठीक है, तो उसको भी देख लीजिएगा और उसको जो है लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। तो इसी के साथ आज का करंट अफेयर से नहीं समाप्त होता है, कल फिर मिलेंगे कल के करंट अफेयर के साथ। तो वीडियो को भी लाइक करके इसको शेयर कर देना आपको, और जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे ताकि मेरे अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको ऑटोमेटिक और सबसे पहले मिल जाए। और देखिए, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे सभी सोशल मीडिया की लिंक दी गई है, वहाँ पे जाके उस लिंक पे क्लिक करके इन सबको ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपको यहाँ से भी जीएस और करंट अफेयर के अपडेट मिलते रहें। तो इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद, thank you and have a nice day.